दोस्तों आज की वीडियो रहने वाली है जो pvc vinyl flooring रहती है, क्या वो आपको लगानी चाहिए या नहीं लगानी चाहिए, प्राइस क्या पड़ेगा अगर आपका एक कमरा है या दो कमरे हैं उसमें पीवीसी जो फ्लोरिंग रहती है वो कितना खर्चा आएगा, कौन सा ब्रांड बेस्ट है, कौन सी कंपनी का लें, पीवीसी लगाएं या Tile लगाएं, कलर उड़ता है या नहीं उड़ता है, फट जाती है या नहीं फटती है, कितने एमएम की लें, प्लैंक लें, जो भी क्वेश्चन है pvc flooring का हर एक चीज इस वीडियो में क्लियर की जाएगी। 8 से 10 मिनट में मैं आपको ऐसा रेडी कर दूंगा कि आप इसके बाद खुद से डिसाइड कर सकते हो कौन सी लेनी है, कहां से लेनी है, कितना खर्चा आएगा। तो कंप्लीट वीडियो देखना, लेकिन उससे पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो। देखो इसका खर्चा वीडियो के एंड में निकालेंगे, 1000 स्क्वायर फीट की एग्जांपल ले लेंगे और पूरा खर्चा निकाल देंगे। लेकिन सबसे पहले बेसिक समझ लो, pvc vinyl flooring जो है क्यों लगानी है, कहां लगानी है। सबसे सस्ती फ्लोरिंग जो आज तक गिनी जाती है वो pvc vinyl flooring है। आप इसको कहीं भी लगवा सकते हो क्योंकि पैटर्न काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं, कलर्स बहुत ज़्यादा आते हैं। वुडन में चाहिए वुडन में आपको मिल जाएगा। वो इसमें दो चीज़ें होती हैं, रोल भी आते हैं, प्लैंक भी आते हैं। तो इसको पहले चूज़ कर लेते हैं, रोल या प्लैंक। देखो अगर काफ़ी ज़्यादा सस्ते में आपको जाना है तो आप रोल लगवा लीजिए अपने घर पे, नहीं तो प्लैंक्स जो रहते हैं वो थोड़े कॉस्टली होते हैं। फिर अगर हम बात करें, ईजिली लग जाती है, एक से एक दिन में ये आपके एक कमरे में हो जाएगी। लाइफ इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, 5 से 12 साल तक ये आपकी लाइफ देगी आपको अगर अच्छे तरीके से लगाई जाएगी। और धोखाधड़ी कहाँ होती है वो भी आगे मैं बताने वाला हूँ। देखो इसमें होता क्या है, जो pvc vinyl flooring है इसमें आपको थिकनेस पे डिपेंड होता है, जितनी अच्छी थिकनेस होगी उतना ज़्यादा इसका लाइफ होगा, उतनी ज़्यादा ये अच्छी रहती है। अगर घर के लिए आप लेने जा रहे हो तो आधे mm से स्टार्ट हो जाती है, 4.5 mm से 3 mm तक मिलेगी जो आप घर में लगा सकते हो। और अगर मेरी मानो जो हमने घर की कंस्ट्रक्शन करवाई है, जहां लगवाई है 1.5 mm की लगवाई है, कितना, 1 से 1.5 mm की लगवाई है, और अभी 3 साल हो गए हैं जो लास्ट हमने लगवाई थी, 3 साल से कोई कंप्लेन उसमें नहीं आई है। तो 1.5 mm से कम vinyl flooring मत लगाओ यार, क्योंकि थोड़ा 10-20 रुपए का फर्क पड़ता है, अगर उसमें भी इतना खर्चा चिक चिक रहेगा तो बाद में दिक्कत आएगी। दिक्कत क्या आती है, अगर कम थिकनेस की आप लगाते हो, कम पतली लगाते हो, तो थोड़े टाइम बाद उसका कलर निकलने लग पड़ता है, थोड़ा उसका फटने के चांसेस जो होते हैं, अगर सामान कुछ आगे पीछे कर दिया या कुछ गिर गया तो वो फट जाती है। लेकिन अगर 4 mm से 8 mm है, अगर आपका ऑफिस है, कमर्शियल कुछ भी है, बिल्डिंग है, तो वहाँ से 4 to 8 mm की आपको पीवीसी विनाइल लगानी है, उससे कम की मत लगाओ। आपने एग्जांपल दूं, एक ट्रेन आपने देखी होगी, ट्रेन चलती रहती है, सबने सफ़र किया होगा, वहाँ जो बीच में शीट डली होती है ब्लू कलर की, आपने देखी होगी, वो vinyl flooring है। और वो क्या है, 4 mm से ज़्यादा थिकनेस है उसकी। और जब 4 mm से ज़्यादा थिकनेस होती है, आप देखते हो कितनी पब्लिक, कितने लोग चल रहे हैं, कुछ कुछ हो रहा है उसको, नहीं हो रहा है, बाथरूम में वही है पूरे उसमें। तो एग्जाम्पल है कि जितनी ज़्यादा उसकी थिकनेस होगी उतनी उसकी अच्छी लाइफ होती है।
फिर अगर मैं बात करूं, अगर आपको अपने घर के लिए लगवानी है और आपका खर्चा थोड़ा कम है, मतलब इतने पैसे आप इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते उस पर, तो आप क्या करो, नॉन ब्रांडेड के साथ जाओ, लेकिन उसमें थिकनेस का ध्यान रखो, थिकनेस उसमें 1.5 mm ही रखो, नॉन ब्रांडेड 1.5 mm। लेकिन अगर पैसे का कोई झंझट नहीं है, पैसे का इसमें भी ऐसे फ्लोरिंग तो ये बहुत ज़्यादा सस्ती है, Tile, वुडन, मार्बल हर चीज़ से सस्ती है, लेकिन फिर होता है कि बहुत कम पैसा इन्वेस्ट करना है तो आप नॉन ब्रांडेड जाओ, नहीं तो आप ब्रांडेड जाओ। अगर आपको ब्रांडेड जाना है तो कंपनीज कौन सी है इसके लिए अच्छी, मैं 3 कंपनीज का नाम आपको बताता हूँ। वोर्टेक्स कंपनी है सबसे ज़्यादा अच्छी जो PVC vinyl flooring आती है, वोर्टेक्स की आती है, थोड़ी कॉस्टली होती है लेकिन उसकी लाइफ और गारंटी वो साथ में देते हैं। फिर दूसरी है रॉयल कंपनी, रॉयल टच करके कंपनी है, रॉयल टच की आप ले सकते हो। फिर है रिस्पॉन्सिव इंडस्ट्रीज। इन 3 कंपनीज की अगर आपको मिलती है तो सही है, इन कंपनीज की ले लो, थिकनेस ध्यान रखना। लेकिन अगर ये कंपनीज आपको आपके एरिया में नहीं मिलती हैं तो आप क्या करो, सीधा दुकान पे जाके ये मत बोलो कि सबसे सस्ती हमें PVC flooring चाहिए, आप बोलो हमें PVC flooring चाहिए जो अच्छी चले, जिसकी लाइफ हमें आप गारंटी दो 5 से 10 साल हो, और वो प्रॉपर थिकनेस की निकालेंगे, 1 से 2 mm थिकनेस की निकालेंगे और वो अपने घर में लगाओ। क्योंकि क्या होता है, जो जितनी ज़्यादा थिकनेस उसकी होगी, जो उसकी ऊपर की लेयर होती है उतनी ज़्यादा मोटाई होती है, अगर वो घिस भी जाए तो वो नीचे तक वैसी ही आपको सेम दिखेगी। देखो इसमें मैं बात करता हूँ, देखो रोल जो होता है वो सस्ता पड़ता है। अभी मैं आगे रेट एनालिसिस करने वाला हूँ, लेकिन लमसम अगर आपको बताऊँ 15 रुपये से स्टार्ट हो जाता है, 15 रुपये स्क्वायर फीट, 20, 25, 30, 50, 60, 60, 70 तक वो जाता है, उससे ऊपर भी होते हैं, लेकिन वो फिर फ़ायदा नहीं है। अगर 60-70 से ऊपर जाना है तो आप फिर Tile लगवा लो, मार्बल लगवा लो। तो हम पकड़ते हैं तो 15 से 40 रुपये पर स्क्वायर फीट एक अच्छा मटेरियल के साथ, अच्छी थिकनेस के साथ आपको मिल जाते हैं। जो रोल आता है, जो रोल होता है वो 6 फीट या 2 मीटर का आता है और लंबा काफ़ी ज़्यादा होता है, वो आपको मिल जाएगा, आप अपने रूम में लगवा सकते हो। फिर जो प्लैंक रहते हैं वो नॉर्मल साइज जो मार्केट में मिलता है 6 इंच बाई 36 इंच का मिलता है, वो 6 इंच बाई 36 इंच का, तो उसका जो प्राइस होता है वो आपका स्टार्ट होगा 30 रुपये से स्टार्ट हो जाता है, 35, 30, 35 रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से, और वो काफ़ी ऊपर तक जाता है क्योंकि प्लैंक्स की थिकनेस बहुत ज़्यादा मोटी होती है और Tile के रेट में पहुंच जाता है। तो आप पकड़ के चलिए 35 रुपये पर स्क्वायर फीट होता है, और वो जो हमारा रोल है वो 15 रुपये से स्टार्ट हो जाएगा। फिर हम एरिया की बात करते हैं। देखो ये वहाँ लगाना है जहाँ प्लेन सरफेस हो आपका, प्लेन इन the sense अगर कंक्रीट किया हुआ है सिर्फ उस पर, तो उस पर लगाओगे वो अंडुलेशन दिखेगा, बहुत ख़राब दिखेगा, थोड़े दिन बाद फट जाएगा, निकल जाएगा। सरफेस आपका प्लेन होना चाहिए, ये पहली शर्त होती है इसको लगाने की। वहाँ अगर पॉसिबल है Tile पहले से हुई है उस पर लगा दो, नहीं तो उस सरफेस को प्लेन करवा लो थोड़ा बहुत, जहाँ जहाँ पुट्टी फिल होती है वहाँ पुट्टी फिल करवा लो कि आपका जब ये उसके ऊपर लगेगा अच्छे से फिक्स होगा। ये चीज़ आप ध्यान रखना, नहीं तो थोड़ा बीच में गैप दिखता है, अंडुलेशन रहती है, वो बहुत ख़राब दिखता है। और दूसरी चीज़ आपको ध्यान देनी है, जहाँ ये किचन होता है, किचन के एरिया में मत लगाओ, क्योंकि वहाँ कुछ ना कुछ गर्म गिर रहा है या पानी गिर रहा है तो वहाँ निकलने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो किचन में मत लगाओ और उस एरिया में मत लगाओ जिस फर्श में पानी आता है, पानी लगता है या डैम्पनेस है, सीलन है, उस फर्श पे मत लगाओ, वो भी थोड़े टाइम बाद निकल जाएगा। बाहर इसको मत लगाओ बरामदा लॉबी वगैरह में, क्योंकि धूप पड़ेगी एक तो निकलने के जो SR होता है ना, वो बोलते हैं पानी से धूप से कुछ नहीं होता, लेकिन कुछ हद तक उसके बाद उसमें अगर इफेक्ट धूप पड़ रही है, पानी लग रही है, वो निकलने लग पड़ता है, आपका इसका कलर भी जाएगा, निकल भी जाएगा, तो पैसा बर्बाद होता है। इसको उस एरिया में लगाओ जहाँ पानी वगैरह इतना ज़्यादा नहीं रहता हो। एंटी स्किड ये होता है, स्टेन इस पर नहीं पड़ते हैं। कुछ आजकल कंपनीज के आ गए हैं जो मतलब इतना हीट रेजिस्टेंस है, हीट को बेयर कर लेते हैं, जितनी ज़्यादा थिकनेस होगी उतनी हीट वो बेयर कर लेते हैं। तो आप अब इसको अपने कमरे में लगवा सकते हो, कोई दिक्कत उसमें भी आपको नहीं रहने वाली है। फिर ध्यान क्या देना है जब आप इसको लगवा रहे हो, एक तो जो SR है, जो एडिजिव रहता है, वो अच्छी कंपनी का लेना, फेविकोल का लेना, दूसरी कंपनी का, किसी भी कंपनी का लो, अच्छी क्वालिटी का लेना, क्योंकि उसी पे डिपेंड होता है। और दूसरी चीज़ जैसे थिकनेस पे ध्यान देना, थिकनेस कंपनी पे ध्यान देना, और जो लगाना है खुद कभी मत लगाना। खुद बोलोगे कि लग जाएगा, लग जाता है, लेकिन वो अच्छे तरीके से नहीं लगता है, कुछ ना कुछ गैप रह जाता है और बाद में वो दिक्कत आएगी, फटने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अभी इसका करते हैं हम रेट एनालिसिस की एक 10 बाई 10 का रूम है या जितना भी आपका एरिया है उसमें कितना ये लगेगा और कैसे इसका कॉस्ट एनालिसिस करेंगे हम। देखो एक एग्जांपल लेते हैं, 10 बाई 10 का कमरा है, आपका जितना भी एरिया हो, 10 बाई 10 का कमरा है, 10 इंटू 10 करेंगे, कैसे निकालते हैं, 100 स्क्वायर फीट हो गया। लेंथ इंटू मल्टीप्लाई करते हैं, जितनी आपका लंबाई चौड़ाई हो उसको मल्टीप्लाई कर दो, आपका स्क्वायर फीट आ जाता है, जिसको नहीं पता होगा। रोल जो हम यूज करने वाले हैं 6 फुट वाला जो रोल आता है उसका ले लेते हैं, उसका प्राइस हमें मिल जाता है, मैंने पकड़ लिया 15 से स्टार्ट हो जाता है, 20 रुपए पकड़ लिया, 20 रुपए पर स्क्वायर फीट आपको जितने भी काम मिलेगा, ठीक है। 100 का एरिया हमारा 100 और 20 रुपए रेट पकड़ा है तो 2000 रुपया हमारा रोल लगेगा। किसके लिए, अगर हम 10 बाई 10 का कमरा है उसमें हमारा 2000 रुपए का रोल लग जाएगा। लेबर जो इस समय चल रही है 606 रुपए लेते हैं पर स्क्वायर फीट के हिसाब से, 5 से 6 रुपए आपके एरिया में मिल जाएगा। 100 है इंटू 6 करेंगे तो 600 रुपया हमारा लेबर वाला ले जाएगा। फिर एडेसिव जो आता है, मैंने जैसे कहा एडेसिव पे बहुत ध्यान देना, फेविकोल SR 500 ये याद रखना, हिटेक्स मत लेना, SR 500 लेना, वो बहुत अच्छा रहता है, वो यूज करो। और इसकी क्वांटिटी होती है, थंब रूल है 0.05 लीटर पर स्क्वायर फीट, मतलब 0.05 लीटर पर स्क्वायर मीटर हमारा, पर स्क्वायर फीट हमारा लगता है, ठीक है। तो हमारा कितना है 100 स्क्वायर फीट, तो इसको मल्टीप्लाई कर देना है 0.05 का। आपका जितना भी एरिया 1000 होगा, 2000 होगा, 2 कमरे हो गए, 3 कमरे हो गए, इसको इससे मल्टीप्लाई कर लेना, मिल जाएगा 0.56 लीटर, मतलब आधा, आधा लीटर हमारा ये लग रहा है और 1 लीटर का प्राइस कितना है, अप्रॉक्स 400 रुपये का आपको मिलता है ये, कौन सा SR 500 Fevicol का। तो 200 रुपये मैंने पकड़ लिया, आधा लीटर हमारा लग रहा है। तो अगर हम प्लस करते हैं 2000 प्लस 600 प्लस 200, तो 2620 रुपया हमारा 10 बाय 10 के कमरे को लगता है। सब कुछ डिपेंड किस पे है, 20 रुपये मैंने रेट इसका पकड़ा है। आपको अगर 25 वाला पसंद आता है आप 25 वाला लो, आपको थिकनेस ज्यादा लेनी है तो वो 30 रुपये का भी पड़ेगा, उसकी मोटाई अच्छी होगी तो वो थोड़ा खर्चा बढ़ जाएगा, तो वो 3600 रुपये हमारा खर्चा हो जाएगा। तो मतलब 10 बाय 10 का कमरा करने में अगर अच्छी क्वालिटी का अगर लगाते हो तो 3 से 4 हजार रुपया हमारा लगता है। कितना, 3 से 4 हजार रुपया। और अगर आप प्लैंक लगाते हो, उसमें प्लैंक लगाने जाते हो, जो प्लैंक आते हैं 6 बाय 36 का, तो उसका जो खर्चा पड़ता है वो अप्रॉक्स आपका पड़ जाएगा, इसका हमारा 3 से 4 हजार पड़ रहा है, वो पड़ेगा आपको 5 से 6 हजार रुपए का खर्चा पड़ जाएगा उसमें अच्छी क्वालिटी का। ठीक है, तो इस तरीके से बहुत सस्ती फ्लोरिंग होती है। अगर आप सस्ती फ्लोरिंग का अल्टरनेट ढूंढ रहे हो तो pvc vinyl flooring अच्छी है। कई जगह पे आप पीवीसी करवा लो, कई जगह पे Tile लगवा लो, तो कोई दिक्कत उसमें नहीं आएगी। जो चीजें रह गई हैं, जो क्वेश्चन रह गए हैं, कमेंट करना, हम फिर से वीडियो ले आएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी ऐसी वीडियोस आपको मिलते रहेंगे, आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो।